मौनी अमावस्या स्नान पर्व के पावन अवसर पर मेला प्रशासन के मुताबिक शाम छह बजे तक लगभग दो करोड़ अठारह लाख स्नानार्थियों व श्रद्धालुओं ने गंगा, यमुना एवं अदृश्य सरस्वती के तट तथा गंगाजी के तट पर बनाए गए विभिन्न घाटों पर आस्था की डुबकी लगाकर पुण्य लाभ अर्जित किया। तीर्थराज प्रयाग में संगम की रेती पर चल रहे माघ मेले में शुक्रवार को अमावस्या के दिन भोर से ही आस्था, ज्ञान और भक्ति की त्रिवेणी बह रही है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरफ से श्रद्धालुओं पर हेलीकॉप्टर से पुष्पवर्षा कराई गई। संगम समेत सभी स्नान घाटों पर स्नानार्थियों का सैलाब रहा। मेला प्रशासन के मुताबिक सायं चार बजे तक एक करोड़ पचानवे लाख लोगों ने आस्था की डुबकी लगाई है। शुक्रवार की सुबह आठ बजे तक नब्बे लाख, दस बजे तक एक करोड़ पंद्रह लाख, बारह बजे तक एक करोड़ चालीस लाख, दो बजे तक एक करोड़ सत्तर लाख, चार बजे तक एक करोड़ पचानवे लाख लोगों ने आस्था की डुबकी लगाई। अभी स्नान का सिलसिला जारी है। त्रिवेणी में डुबकी लगाकर पावन रेत पर दान, पुण्य और पूजा में लीन श्रद्धालुओं पर हेलीकॉप्टर से पुष्प पंखुड़ियों की वर्षा ने पूरे संगम क्षेत्र को अकल्पनीय अनुभूति से सराबोर कर दिया। साधु, संत और श्रद्धालु योगी सरकार द्वारा माघ मेला आयोजन के इस भव्य और दिव्य स्वरूप के लिए उन्हें साधुवाद दे रहे थे। माघ मेले के मुख्य स्नान पर्व मौनी अमावस्या पर श्रद्धालुओं का सैलाब नजर आया। सिर पर आस्था की गठरी लिए सुगमता से संगम की तरफ आगे बढ़ रहे करोड़ों श्रद्धालुओं के चेहरे पर आत्मसंतुष्टि का भाव स्पष्ट दिख रहा था। स्नान के पश्चात श्रद्धालुओं ने स्नान घाटों के समीप बनाए गए तीर्थ पुरोहितों के ठिकानों में दान, पुण्य और पूजा अर्चना की। श्रद्धालुओं की सुरक्षा के लिए एन डी आर एफ के जवान संगम तट के विभिन्न घाटों पर तैनात किए गए हैं। पिछले वर्ष की भांति श्रद्धालुओं की संख्या को देखते हुए इस बार भी एन डी आर एफ की दो टीमें वी I P घाट, संगम घाट, अरैल घाट तथा रामघाट आदि और नजदीक घाटों पर श्रद्धालुओं की सुरक्षा में गंगा, यमुना और संगम पर तैनात हैं। खासकर एन डी आर एफ की महिला बचाव बचाव कर्मी की तैनाती संगम मध्य में किसी भी अप्रिय घटना से निपटने के लिए की गई है। इसके अतिरिक्त एन डी आर एफ की मेडिकल टीम वी I P घाट पर निःशुल्क उपचार के लिए मौजूद है। एन डी आर एफ की दो टीमें, जिसमें प्रत्येक में गोताखोर, paramedical deep diving set, life jacket, life buoy व अन्य आधुनिक बचाव उपकरण, बारह बोट्स और लगभग सत्तर बचाव कर्मियों के साथ प्रमुख घाटों पर तैनाती की गई है। मुख्य स्नान पर्व मौनी अमावस्या के दृष्टिगत प्रयागराज विकास प्राधिकरण द्वारा कई विशेष इंतजाम किए गए हैं। श्रद्धालुओं की भीड़ के दृष्टिगत घाटों की लंबाई छह हज़ार आठ सौ रनिंग फीट से बढ़ाकर लगभग आठ हज़ार रनिंग फीट कर दी गई है। कुल बारह घाट बनाए गए हैं तथा सभी घाटों पर पर्याप्त मात्रा में चेंजिंग रूम एवं अन्य आवश्यक व्यवस्थाएं सुनिश्चित की गई हैं। सार्वजनिक शौचालयों की संख्या भी अठारह सौ से बढ़ाकर छह हज़ार कर दी गई है तथा संस्थागत शौचालय बारह हज़ार लगाए गए हैं। मेला क्षेत्र में शौचालयों की कुल संख्या अब अठारह हज़ार है। माघ मेला क्षेत्र में सुरक्षा की व्यवस्था चाक चौबंद रही।
ए डी जी जोन भानु भास्कर, मंडलायुक्त विजय विश्वास पंत, पुलिस आयुक्त रमित शर्मा, कुंभ मेलाधिकारी विजय किरण आनंद, पुलिस उपमहानिरीक्षक वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक माघ मेला डॉक्टर राजीव नारायण मिश्र, जिलाधिकारी नवनीत सिंह चहल, प्रभारी अधिकारी माघ मेला दयानंद प्रसाद सहित अन्य वरिष्ठ पुलिस एवं प्रशासनिक अधिकारी निरंतर भ्रमणशील रहकर व्यवस्थाओं का जायजा लेते रहे।